Hello everyone, मैं मीना स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सो गाइज, आज मैं फिर से आपके साथ में बहुत ही ब्यूटीफुल सा बेबी फ्रॉक की कटिंग स्टिचिंग लेके आई हूँ और ये फ्रॉक मैंने टू मीटर फैब्रिक से बनाया है। जी हाँ, सो चलिए without wasting any time video को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो आपको क्या करना है, like subscribe and family friend के साथ शेयर करना है और कमेंट करके बताना जरूर है कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। So let's get started. So सबसे पहले यहाँ पे मैंने ऑर्गेन्जा फैब्रिक लिया है टू मीटर में, ये मैंने लिया है पीच कलर में और सेंटून का फैब्रिक यहाँ पे टू मीटर लिया है एज अ लाइनिंग। सो सबसे पहले लाइनिंग के फैब्रिक को इस तरह से कोन बना लेना है अम्ब्रेला कट में और इस तरह से कमर मेजर करना है, तो आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। यहाँ पे मैं जो ये फ्रॉक बना रही हूँ सात से आठ साल बेबी के लिए बना रही हूँ, तो उसका जो कमर का मेजरमेंट था उस अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे मार्क कर लिया।
मेरे नाप में यहाँ पे ट्वेंटी इंच कमर की साइज़ का मैं बना रही हूँ, तो फाइव इंच मैंने यहाँ पे मार्क किया क्योंकि फैब्रिक हमारा फोर फोल्ड है, सो इसलिए फाइव इंच पे मार्क किया और ऊपर से मेज़रमेंट करते हुए गोलाई में निशान लगा लिया है। अब नीचे के घेरे के लिए मैं ले रही हूँ, नीचे का घेरा यहाँ पे मैं ले रही हूँ ट्वेंटी वन इंच, जहाँ से मैंने कट किया है वहाँ से ट्वेंटी वन इंच पे मैं ले लूँगी। जहाँ पे मैंने कमर का मेज़रमेंट किया है वहाँ से आपको क्या कहते हैं ले लेना है इस तरह से। और ये मैं लॉन्ग फ्रॉक बना रही हूँ, आप गाउन भी बोल सकते हो। सो इस तरह से आपको मार्क करना है और लाइन को मैं थोड़ा सा डार्क कर देती हूँ ताकि आप लोग को आसानी से दिखे। तो यहाँ पे जैसे मैंने बताया सिक्स से सेवन ईयर गर्ल के लिए मैं बना रही हूँ और फुल लेंथ फ्रॉक होने वाला है ये। आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हो जो भी आपके बच्चे का मेज़रमेंट हो, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे के पार्ट को मैं कट कर दूँगी जहाँ पे निशान लगाया था इस तरह से, और अब ऊपर के पार्ट को भी इस तरह से कट कर दूँगी। तो हमारा लाइनिंग जो है अम्ब्रेला कट में कट हो गया है, मैंने यहाँ पे अम्ब्रेला कट में कट किया है। सो अब क्या करना है आपको, जो नीचे की लाइनिंग का बचा है फैब्रिक उसमें से आपको चोली के पार्ट को निकाल लेना है। तो चलिए मेन फैब्रिक पहले हम कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मेन फैब्रिक मैं यहाँ पे प्लेटेड जो है बॉटम बनाऊंगी, इसका जो हमारा घेरा रहेगा वो प्लेटेड रहेगा। तो यहाँ पे देखिए चौड़ाई में मैंने यहाँ पे लिया है 45 इंच का कपड़ा, जो कि फ्रंट पार्ट है, इसका दो पार्ट रहेगा। इस तरह से 45 इंच पे मैं निशान लगा लूँगी। आपको दिख नहीं रहा है पूरी तरह कैमरे में, आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। जितनी ज़्यादा कपड़ा रहेगा उतने ज़्यादा घेरा आपका बन के रेडी हुआ गा। यहाँ पे देखिए दो मीटर का इस तरह से घेरा मैंने लिया है फ्रंट एंड बैक पार्ट का। और जो लंबाई ली है, जो हमारी लाइनिंग की फैब्रिक थी उससे मैंने तीन इंच ज़्यादा लिया है। तो लाइनिंग का फैब्रिक जो लंबाई थी वो ट्वेंटी वन इंच की थी और यहाँ पे मैं ट्वेंटी फोर इंच का मैंने लिया है क्योंकि दो से तीन इंच हम ज़्यादा रखते हैं, ठीक है। अब क्या करना है, बचा हुआ जो कपड़ा था हमारा, जो घेरा कट किया था, उस तरह से चोली पार्ट निकाल लेना है। तो मैं अपने साइज़ के अकॉर्डिंग चोली पार्ट निकाल ले रही हूँ। मैं यहाँ पे ट्वेंटी फोर के अकॉर्डिंग निकाल रही हूँ। साइज़ में बारह इंच मैंने देखिए इसकी चौड़ाई ली है, तो इस तरह से बारह इंच की चौड़ाई ले लिया है। और लंबाई आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। लंबाई यहाँ पे मैं टेन इंच रख रही हूँ, तो इस तरह से टेन इंच मैं रख दे दूँगी। अब क्या करना है आपको, क्योंकि टेन इंच में रख रही हूँ और इसमें स्लीव भी अटैच करेंगे तो तीन से चार इंच स्लीव भी ऊपर जाएगा, तो टोटल हमारा तेरह इंच रहेगा। बारह से तेरह इंच बच्चे के उसमें रख सकते हैं। फोर इंच मैंने यहाँ पे शोल्डर लिया है और फोर इंच मैंने आर्म होल लिया है और इस तरह से ड्रॉ कर दूंगी। चेस्ट का निशान लगा लूँगी। चेस्ट यहाँ पे मैंने सिक्स इंच लगाया है, हमारा ट्वेंटी फोर का फोर्थ पार्ट लिया है सिक्स इंच। और इस तरह से जो वेस्ट है हमारी, वेस्ट भी मैंने लिया है यहाँ पे ट्वेंटी टू इंच, उसके अकॉर्डिंग मैंने उसका फोर्थ पार्ट निशान लगा लिया है। अब यहाँ पे देखिए कट कर दिया है मैंने इस तरह से। अब देख सकते हैं आपको यहाँ पे मैंने दो इंच मार्जिन लेके भी चला है। सो यहाँ पे देखिए इस तरह से आ गया है। अभी हम जो पफ स्लीव यहाँ पे लगाएंगे तो वो आपको आगे देखने को मिलेगा कि कैसे क्या करना है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, स्किप मत करिएगा, नहीं कोई पार्ट मिस कर दोगे तो आपका जो है कपड़ा ख़राब हो सकता है। अब देखिए ये मेरे पास बचा हुआ सीक्वेंस का फैब्रिक था। इससे पहले जो मैंने गाउन आपके साथ में शेयर किया था, अपनी बेटी के लिए बनाया था, उसमें से ये बचा हुआ फैब्रिक था। तो मैंने इसको देखिए योक पार्ट पे लगा दिया है। जो हमारा फ्रंट ऊपर का पार्ट रहेगा उस पर मैं इस सीक्वेंस वर्क वाला लगा दूंगी। और नीचे देखिए थोड़ा थोड़ा कपड़े को इस तरह से एक इंच पे गुलाई दे देना है, नहीं तो नीचे से लटकता है फैब्रिक। सो इस तरह से देखिए हमारा main fabric and lining fabric cut हो गया है। अब क्या करना है, स्लीव के लिए कपड़ा मैं निकाल लेती हूँ। तो स्लीव के लिए यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। यहाँ पे मैं पफ स्लीव बना रही हूँ, बलून स्लीव, जो बच्चों के फ्रॉक्स में बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो यहाँ पे आप ट्वेल्व इंच भी ले सकते हैं, टेन इंच भी ले सकते हैं, बट मैं बहुत ज़्यादा लॉन्ग नहीं करूँगी, तो टेन इंच की मैं यहाँ पे ले रही हूँ। तो मेरे पास जो भी जितना भी फैब्रिक था इस तरह से मैंने फोर फोल्ड किया और उसमें टेन इंच का मैं कपड़ा निकाल लूँगी, बाकी के फैब्रिक को अलग कर दूंगी। अभी मैं मेज़रमेंट भी करके दिखा दूंगी कितना लंबाई चौड़ाई है कपड़े की। और जो फोल्डेड साइड है उसको अनफोल्ड कर दूंगी।
और ये स्लीव बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगती है। चौड़ाई में 10 इंच का कपड़ा लिया है और लंबाई में जो है यहाँ पे 29 इंच का लिया है। जितना ज़्यादा कपड़ा रहेगा स्लीव आपकी उतनी ज़्यादा अच्छी बनेगी। तो इस तरह से इसको अलग रख देना है, बाद में कटिंग बताएंगे। अब क्या करना है, ये दोनों पार्ट को स्टिच करना है। तो लाइनिंग फैब्रिक को मेन फैब्रिक को स्टिच कर लेना। सिर्फ नीचे के पार्ट को मैंने ओपन रखा है, बाकी आर्म होल साइड साइड में सब कुछ इस तरह से सिलाई लगा दी है। और एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देना है और बीच बीच में छोटे छोटे से कट्स लगा देने हैं ताकि कपड़ा जो है ईजिली पलट जाए। तो इस तरह से छोटे छोटे आपको कट्स लगा देने हैं और इनको ईजिली आपको पलट देना है। बनाने में बहुत ही आसान है, आप बनाओगे 2 घंटे में आपकी फ़्रॉक रेडी हो जाने वाली है। तो इस तरह से कपड़े को पलट देना है आपको और इस पर प्रेस लगा देना आपको ताकि सिलाई अच्छे से बैठ जाए। और आप चाहें तो टॉप पे भी सिलाई लगा सकते हैं। तो मैं टॉप पे इस तरह से सिलाई लगा देती हूँ और प्रेस कर देती हूँ। तो देखिए सिलाई लगाने के बाद दोनों पार्ट को मैंने रेडी किया है फ्रंट एंड बैक पार्ट में। और इसमें आप दोनों तरह से पहना सकते हैं, आगे पीछे किसी भी तरीके से आप पहना सकते हैं क्योंकि साइज़ सेम है। अब क्या करना है, नीचे की लाइनिंग को मैंने दोनों साइड जो स्टिचिंग लगा दी और नीचे इसका बॉटम मैंने फोल्ड कर दिया। दोनों ओपन साइड को मैंने स्टिच करा, बॉटम को फोल्ड कर दिया। तो हमारा जो लाइनिंग है वो रेडी हो गया। अब चलिए इसका घेरा रेडी करते हैं। तो घेरे के लिए आप चाहें तो हाफ हाफ इंच की प्लीट्स डाल सकते हैं या चाहें बड़े टाके की सिलाई लगा के आप जो है गैदर्स रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने बड़े टाके की सिलाई लगा ली है और गैदर्स रेडी कर दिए हैं। इससे पहले मैंने कई सारे वीडियो में गैदर्स डालना बताया है, बहुत सारे फ्रॉक गाउन्स की वीडियो शेयर करी है, तो उसको भी चेकआउट करिएगा। सो जो सिलाई करते हैं उनको तो इतना पता ही होगा, अगर नहीं समझ में आता है, कोई डाउट है तो मुझे कमेंट करके पूछ लीजिएगा। तो मैं अपने जो भी हमारा साइज़ था वेस्ट का उस अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे देखिए गैदर्स डाल दिए हैं। अब क्या करना है, साइड साइड में जो हमारा ओपन साइड है उसको स्टिच कर देना है और नीचे का आपको जो बॉटम है उसको भी फोल्ड कर लेना है। इस तरह से आप चाहें तो पीको वगैरह भी करा सकते हैं। मैंने यहाँ पे फोल्ड किया है। अब क्या करना है, दोनों पार्ट को अपने फिटिंग के अकॉर्डिंग फिटिंग लगा देना है। तो दोनों पार्ट को मैंने फिटिंग लगा दिया और ये देखिए घेरे को भी मैंने रेडी कर लिया है और लाइनिंग के फैब्रिक को और मेन फैब्रिक को मैंने अटैच कर दिया है। ठीक है, तो इस तरह से अटैच कर देना है। अभी योक पार्ट को जो हमारा टॉप का पार्ट है उसको भी घेरे के साथ में अटैच कर देना है। तो इस तरह से देखिए पकड़ना है और अंदर के साइड से पकड़ते हुए इस पर स्टिचिंग लगा देनी। इस तरह से करते हैं तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ में आपका फ्रॉक रेडी होता है। जैसे रेडीमेड फ्रॉक बाज़ार में मिलते हैं, बस उसी तरह से रेडी होता है। तो इस तरह से देखिए अंदर के साइड से आपको पकड़ना है और सिलाई लगा देना है। सो, जब तक मैं सिलाई लगा रही हूँ आपसे हाथ जोड़ के एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करो यार। आप लोग लाइक करने में कंजूसी करते हो, बहुत मेहनत लगती है गाइस। आप लोग लाइक करोगे तो हम और मोटिवेट होंगे और आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस लेके आएंगे। और सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेना, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर भी कर देना। सो, देखिए यहाँ पे दोनों पार्ट को मैंने अटैच कर लिया है। अब चलिए स्लीव्स देख लेते हैं, स्लीव्स का क्या करना है, कैसे करना है, ध्यान से देखिएगा। अब यहाँ पे आपको बहुत से ध्यान से देखने की ज़रूरत है। कपड़े को मैंने फोल्ड फोल्ड किया है, ओपन साइड को पे इस तरह से आर्म होल को रख के मार्क कर लेना है, ठीक है। जो हमारा खुला वाला साइड है जो हमारे नीचे आता है स्लीव्स के, उसमें इस तरह से आर्म होल को रख के मेज़र करना है और जो इसका शेप है स्लीव्स का कट कर देना है। और जहाँ से मार्क किया है वहाँ पे कट्स लगा देने हैं ताकि पता रहे। सेंटर में भी आपको कट लगा देना है। अब क्या करना है आपको, इस तरह से फोल्ड करना है। हाफ इंच की दूरी पे आपको ऊपर नीचे फोल्ड करना है। नीचे के साइड पूरा फोल्ड करना है, ऊपर के साइड जहाँ से आपने कट लगाया था स्लीव्स का शेप दिया है वहाँ से फोल्ड करना है। अब यहाँ पे सिक्स इंच की आपको इलास्टिक लेना है, ठीक है। जैसे मैंने बताया मैं सिक्स से सेवन ईयर गर्ल के लिए बना रही हूँ, तो यहाँ पे मैंने सिक्स इंच की इलास्टिक ली है। अगर आप बड़ी साइज़ में लगा आ, बना रहे हो तो टेन ट्वेल्व इंच की इलास्टिक ले सकते हो, ठीक है। तो इलास्टिक को इस तरह से इंसर्ट करना है पिंस की हेल्प से। तो इस तरह से मैंने देखिए इलास्टिक को डाल लिया है दोनों साइड में और अच्छे से आपको खींच के सेट कर लेना है। जो ये हमारी इलास्टिक है इधर उधर नहीं होनी चाहिए, आ, सीधी होनी चाहिए। तो दोनों स्लीव्स को मैंने देखिए इस तरह से रेडी कर लिया है। अब क्या करना है आपको, आपको जो हमारा ओपन साइड है उस पर भी स्टिचिंग लगा देनी है। तो पूरी स्लीव्स रेडी करने के बाद में हम फ्रॉक में अटैच करेंगे। तो यहाँ पे दोनों स्लीव्स हमारी रेडी हो गई है। अब क्या करना है आपको, कुछ इस तरह से देखिए पिन लेना है आपको और पिन से सिक्योर कर देना है। और इस तरह से देखिए जहाँ मैंने इलास्टिक नहीं लगाया है, जहाँ पे हमने आर्म होल की शेप दी थी स्लीव्स में, वहाँ पे मैंने इलास्टिक नहीं लगाया है। तो इस तरह से आपको अटैच कर देना है स्लीव। जब आप बनाओगे ना तो आपको खुद आइडिया आ जाएगा कैसे क्या करना है। तो ये स्लीव आजकल काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग है, जो कि देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगती है। तो स्लीव मेरी अटैच हो गई। अभी इसमें एक काम और करना है, आप चाहें तो इतना कंप्लीट हो गया छोड़ सकते हैं, बट मुझे आ, इसमें थोड़ा सा इसके घेरे को और इन्हेंस करना था, इसके घेरे का वॉल्यूम और बढ़ाना था। तो मैंने देखिए यहाँ पे चौड़ाई में अट्ठारह इंच का कपड़ा लिया है और लंबाई में यहाँ पे मैंने थर्टी इंच का कपड़ा लिया है। मैं इसमें एक लाइनिंग और लगाऊंगी, उसमें कैन कैन अटैच करूँगी। और इस कपड़ा थोड़ा सा छोटा है तो इसमें मैं पाँच इंच की और नीचे जोड़ लगा दूँगी।
तो इस तरह से केन केन मैंने लिया है। केन केन देखिए मैं बीच से इस तरह से कट कर दूंगी। केन केन लगाने से क्या होता है, बैलून ऐड हो जाता है हमारे गाउन में, हमारे फ्रॉक में। सो ये जैसे मैंने बताया लॉन्ग फ्रॉक था तो इसमें गाउन में घेरा थोड़ा सा कम लग रहा था, तो इस वजह से मैंने इसमें कैन कैन अटैच किया। इस तरह से आप बॉक्स प्लेट्स बना के कैन कैन को अटैच कर सकते हैं। इससे पहले भी मैंने वीडियो शेयर करी है गाउन में कैन कैन कैसे लगाएं, तो वो वीडियो भी चेकआउट कर लीजिएगा आप। अब देखिए मैंने यहाँ पे लाइनिंग का जो फैब्रिक लिया है उसमें जोड़ लगा के तैयार कर लिया है प्लेट डाल के। अब आपको क्या करना है, देखिए नीचे से आपको एक से डेढ़ इंच छोड़ देना है और ऊपर इस तरह से मार्क कर लेना है जहाँ पे आपको कैन कैन अटैच कर लेना है। तो देखिए इस तरह से मैंने मार्क कर लिया, दोनों साइड मैं मार्क कर लूँगी, दोनों साइड मार्क ले लूँगी अच्छे तरीके से। और जैसे कि मैंने बताया अगर आप कैन कैन वगैरह नहीं लगाना चाहते तो जितना मैं आपने पहले फ्रॉक में देखा वो फ्रॉक उतना भी बहुत सुंदर लग रहा है, लेकिन मुझे घेरे को और अच्छा दिखाना था, इस वजह से मैं इसमें कैन कैन लगा रही हूँ। तो देखिए कैन कैन को इस तरह से लगा के मैंने अटैच कर लिया, काफ़ी अच्छा वॉल्यूम आ गया है। और बैक साइड में मैंने इस तरह से एक ब्यूटीफुल सा बो बना के रेडी कर दिया है। तो फ्रॉक काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है, आपके ऊपर है आप कितनी ज़्यादा क्रिएटिविटी कर सकते हो। सो चलिए फ्रॉक का फाइनल लुक दिखा देती हूँ। जो स्लीव है बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही है और आजकल ऑर्गेन्जा फैब्रिक काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है, तो ऑर्गेन्जा फैब्रिक में जब भी आप कोई ड्रेस बनाते हो तो उसका वॉल्यूम बहुत अच्छा आता है, बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिखती है। तो कुछ इस तरह से हमारा फ्रंट का है, इसको फ्रंट बैक आप दोनों साइड पहना सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल सा गाउन बन के रेडी हुआ है। बैक साइड से भी आप देख लीजिए वो बहुत सुंदर लग रहा है। ये वो आप फ्रंट साइड से भी पहना सकते हो एंड बैक साइड में भी लगा सकते हो। सो, मैंने इसमें अटैच कर दिया, आप चाहें तो अटैच ना करें, डिटैचेबल बना लें और कहीं भी आप एडजस्ट करके लगा सकते हैं। तो फ्रॉक बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है।
देखिए अपनी बनाई हुई चीज़ तो सभी को प्यारी लगती है। आप लोग को कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, तभी मुझे पता चलेगा कि मैं कितना अच्छा बना पाई हूँ। और ये ड्रेस मैंने अपनी सिस्टर की बेटी के लिए बनाया था, बर्थडे ड्रेस है उसका, तो उसको बहुत ज़्यादा पसंद आई, घर में सभी को बहुत पसंद आई। आप लोग को कैसी लगी मुझे मैं फिर पूछने कमेंट करके बताना।
आप लोग कमेंट नहीं करते हो तो मुझे पता नहीं चलता है, तो प्लीज़ कमेंट करके बताया भी करो कि वीडियो आपको कैसी लगती है। सो फिर मिलेंगे नए वीडियो में, bye bye and take care.